पंजाब से हैं प्रदीब कौर्स फागत है आपका जी नमस्कार जी बात हो रही है प्रदीब जी बताईए जी प्रिज में दर्दें हो रही है क्या हो रही है आपको कबर दर्दों हो रही है कावों में दर्दों हो रही है हाँ हाँ ठीक है कितनी उमर है प्रदीब साहब आयू आपकी उमर कितनी है प्रवा नहीं करो जी देखो एक तो यह करो कि वैस्टन टॉयलेट यूज करो और देखो आप पंजाबी पतर लग रहे हो मैंनो और कोई वजन वजन नहीं उठाना और तुसी कोई डांस भी नहीं करना कुछ दिन तक वो पंजाबी डांस जो होता ना वो बहुत जटके ले होता है तो एक तो यह एतियात करें वजन नहीं उठाएं और वैस्टन टॉयलेट यूज करें और एक आता है गौन्द सियाह यानि काला गौन्द इसको हम लोग बोलते हैं असली ले लीजे बस और सौ गिराम काफी होना चाहिए रोगी के रोग के लिए आदा गिराम अगर असली मिल गया तो अदा गिराम नाश्टे के बाद अदा गिराम शाम को खाने के बाद खाया करें पानी से या थोड़े पतले दूस से यानि बगर चरबी के दूस से खाएं तो बहुत अच्छा थोड़ा सबर करना इस रोग के लिए ये अच्छा इलाज वाना जाता है और मेडम नमस्ते जी नमस्कार सर अकेंदा नमस्कार जहीर सर वेलकम तो आप बताते हैं कि उसमें आउला जैसे बताते हैं किसी और चीज में पढ़ना है किसी पाउडर में तो क्या आउले को भी उसमें अलमंग में चेल में भूनना पड़ेगा ठीक है और कोई सवाल भी है आपका नहीं या और चुछ नहीं है यह हरार जैसे भूनते है या बहेरा भूनते है तो आउले को भूनने की जर्वत है कि नहीं दूछे और प्रोटक्सenen जालने के लिए हैं हाँ सिर्फ देखिए तीन नाम है आमले को भूरने की जरूरत नहीं है तीन नाम है हरड बहेड़ा और हरड काबली ये एक ही फल होता है कच्ची कहरी होती है कच्चा फल गिर जाता तो छोटी हर बहेड़ा जो उसमें अंदर गुठली पड़ जाती है उसे बहेड़ा कहते है और उसकी गुठली जब पुखता मजबूत हो जाती है तो उसे हरड काबली कहते है ये तीरों एक ही फल है तो ये जहां भी इस्तमाल हों उनको इसमें कमसकम ये अरणडी के तेल में जिसे कैस्टॉल आइल कहते है या बदाम के तेल में या फिर भी अगर कुछ भी नहीं हो हैं तो फिर किसी भी तेल में भुण लें लेकिर इन तेलों में भुणकर इसके नतीज़े बहुत अच्छे ये बहुत कीमती और फाइदे बन्द चीज है लोगों के लिए जो इसे भुण का इस्तमाल करते और यह अगर भुने नहीं जाये तो यह आथों में अलसर तक कर द जिंदगी अलसर आतों के अलसर कहते हैं आतों के छाले आतों के जखम तो यह उसमें मुप्तला कर देती है खुदारा आप इसको भून कर इस्तमाल करें और फाइदा उठाएं जी अगली कॉलर है सिम्रंग जी स्वागत है आपका जी तो नमस्कार नमस्कार इसको घंग देखते हैं जी कि अधाएं जी लुक्ति हो जाते हैं दाइसाब, ऐसा है कि मैं वो जो क्या होता है, जो खाने का सोड़ा है, तो मैं इस्तेमाल करती थी जैसुन के सिटके में डाल का जो खुझली होते थी वो मेरी ठीक हो चुकी है, तो क्या मैं वो जो होता है, जो खाने का सोड़ा क्या मैं उसको बंद कर दूँ और दाइसाब मे तक क्या मैं अजीवन इस गुंद वरिंगा को इज़ कर सकती हूं कि मैं मेरी ग्लो ऐसे ही बनी रहे अच्छा वो क्या गुटका तो नहीं खाती है उच्छा फ़ह रखती थी है ना थीक एखिए मैं समझ गया था गुटका क्हानेवालों का ही मुँध थोड़ा सा खुलता है वो गुटका मुँए रखके जो यह चबाते रहते रहते हैं तो वो यहीं फिक्स हो जाता है अब उसको जब मुझ खोलने की जरूरत पड़ती तो इतना सा खुलता है यह भी ठीक हो सकते हैं आप उन्हें अलसी भूनें तीर चार सो गिराम अलसी भून लें और यह गौन मौर गुटका दुबारा निखाएनी तो कोई जिम्मेदारी नहीं है उनको भी फाइदा होना मुम्किन है और आपकी जो प्रेम है ना प्रेम भावना खास तोर पर इनके लिए और वो बहुत कीमती है आपका जो सीधा पन आपका भोला पन और आपका विश्वास भगवान में यह आपको बहुत जल्दी फाइदा करता है हम चाहते हैं कि ऐसा विश्वास सब में हो और सब लोग इसका युनानी दवाओं का इस्तमाल करें आप कभी-कभी तो ले सकते हैं एक दिन छोड़ के लिया करें अब आपके चेहरे पर पूरी गलो आ गई इससे गॉन वारिंग कभी-कभी इस्तमाल किया करें अब आप पूरी तरह अच्छी हो चुकी है मेरी तरह से बहुत-बहुत मुबारक लेकिन वादा करें आप लोगों की इसी तरह सेवा करती रहेंगी जब तक भी सांस में सांस और दम में दम है और दिमाग ठीक है दिमाग जब तक ठीक रहता जबी तक आद में काम करता है तो हमेशा लोगों की सेवा करती रही आप बहुत ज्यादा पूरे गाओं की सेवा करती है यह मुझे पता चल चुका है जी महराश्यों से हैं तौपिक जी स्वागत है आपका हालो हालो हाँ जी सर अपना सवाल कर लीजिए अवं मेरे राइड अपर्णूरा सफ घुमक्लाल लीके वी जाहिता हुआ है गका से वो वो दस्ते देशी लगते चाउट से देशी लगते और खुजाती भी है राइट साइड के कहां पर पैर में नहीं राइट साइड शीर पर अच्छा इस तरफ खुजाती है आपको अईबरों के पास ही दिखकत है कि अंच्छाया है शाय चालने हैश्तधावर के उपर इनको दिखकत परिशानी है दर्द होता होती होती है हुआ दिखिये कलौंगी का सिर्का ले कलौंगी का SIRKा दो या थीन चम्मच एक गिलास पानी में डालेग़ और एक चुटकी में सोडा जतना खाने का सोडा जो हमारे किचन में हूता है मम्मी से पूछना या घर में जो जिम्हेदार है वो मिलाकर रात को सो तुशा में एक खुराग पिया करें आपकी परिशानी ठीक होना मुम्किन है जीवन मिश्रा जी स्वागत है आपका नमस्कार मैं जी नमस्कार सर अकेम जी को नमस्कार जैहीं वेलकम सर जी बोलिये तो जैसे दियें तो उसके आँच शिपकने लगाया रात को जिसका लाल रहता था तो उससे ये पूछना है कि कोई आगे देते रहें कितने दिन तक एक सफ़ा बोले थे कोई दिकर तो लिखेगी और दूसरे के ओगांच गांच ती थे उसको भी दे रहा हूं उसको भी एक लेगी रही है तो उन्होंने खस खसा बताये थे मेरे को कि दूद में पीस करके देने के लिए तो खस खस दे रहा हूं तो उससे ये दर्द में तो रात मिली आज 7-8 रोज हो गए मगर पेट कब जो होने लगा है उसके लेकिन जो खुल के नहीं आती है ठीक है अधी ये बुरी बात नहीं है अपने डॉक्टर को भी दिखा सकते हैं ये जो वाइरल होते हैं ना वाइरल बुखार या ऐलर्जिकल कोई मर्ज और गोहाईनी जिसके दाने दाने निकलते हैं बच्चे को उसके लिए अब ये चीजे इनको पांच-छे साल तक नहीं होती ऐसा हमा बेफिकर हो जाईए और जो इलाज करना चाहें करें लेकिन ये रोग अब ये मुद्दतों तक उनको परिशार नहीं करेंगे और मैडम को भी फायदा शुरू हो गया ये और खुशी की बात है अगर कब्स होता है तो एक चमच धनिया के साथ दिया करिए मैडम को धनिया औ और मैथी का पॉडर बना लिजे जिसमें मैथी पचास गिराम हो धनिया सो गिराम इसका पॉडर एक चमच उनको खिलाएं और ये पिला दे तो उनकी ये परिशानी भी ठीक होना मुम्किन है और क्या सवाल पस इनकी दो ही सवाल थे हकीम साब ठीक है अगले कॉलर है पंजा अगले को भीिजर दंड टेषिएर्ड प्रमाई में मैजी हमारे डोजंटा खाल गो में डोट प्रम मिंक हॉस्पाद डुट गेले का लurnya का मैद अगलमे दोलन तकते सवाल कॉजे है अगले हमस का र neц! सब्सक्राइब करें जिनको पैरों में दर्द है रात को उसको प्रेरी आजाती है क्या आती है रात को मुड़का आ जाता है सर सोते बर्द को मुड़का आ जाता है ठ्रेरी आ जाती है हम लोग समझ ने पार है नड़ों में बचाह है ठीपि नड़ सोब की चाहिए आपकी आवाज साफ नहीं आ रही भाई अच्छा आपको मेरी आवाज मिल पारिये सर अजी मैं धर से बोलती हूं आप बताईए जिनको पैरों में दर्द है उनको बीपी है शुगर है नसों में खिचाव है और रात को मिर्गी के दौरे आते हैं जाए जाए दर्द हिचाव नसों में खिचाव है और कोई सवाल और एक दूसरा स्वाल है कर लगतेश नमर से काशवाल है हां इसको इसको बीपी शुगर रचाव थाए सिगनल की पाप्लों जी जी बीपी शुगर दर्द नसों में खिचाब अधिए बीपी शुगर शाद दो लोगों को है आपको तो बीपी शुगर का इलाज लेते रहें दवा न छोड़े जो भी आप लेते हैं और कलाउंची का सिरका दो चमच पानी में डाले और एक चुटकी उसमें खाने का सोड़ा मिलाएं और दिन में दो बार खाने के बाद पिए और अपरी सारी ओशद्धी लेते रहें जो डॉक्टर देता है और यह लेना शुरू कर दे तो धीरे धीरे सारी चीज़े कंट्रॉल होना मुम्किन हैं और जिनको नसों में दर्द कमर में दर्द या पैरों में खचाओ या कहीं भी दर्द है तो गौंध सियाह नाम का एक काला गौंध आता है जिसका असली लेना बहुत जरूरी है इसको आप असली लें और इसका पौडर बना लें यह एक रो मैटेरियल यानि कच्ची गौंध है एक जो नकली बहुत मिलता है, 100 ग्राम खरीद लें, काफी होना चाहिए, एक रोबी के इलाज के लिए, ये पंदरह, 16 रुपए रोस का इलाज है, आदा ग्राम सुबह खिलाएं, आदा ग्राम शाम को खाने के बाद, और नाशते के बाद, तोड़ा सवर करें, धीरे, धीरे, धीर है यह आपके सारे जोडों के नसों के परिशानी को अच्छा करता है और जिनको भी नसों में कमर में दर्द है और जोडों में दर्द है तो वो वेस्टन ट्वालेट का प्रियोग जरूर करें और ज्यादा महनत ना करें तो फायदा होना मुम्किन है